नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आर्मी जीडी का आपका एग्ज़ाम बहुत ही जल्दी कंडक्ट कराया जाना है, तो उसके लिए आज मैं आपको एक पहला practice set number one provide करवाने वाला हूं, जो कि आपके आर्मी जीडी एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें, ताकि आने वाले टाइम में आपको वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन को करने से पहले निर्देश पढ़ लेते हैं, जो कि प्रश्न संख्या इक्यावन से पचपन के लिए है। निर्देश क्या कहता है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द, अक्षर, संख्या को चुनना है। तो देखिए इक्यावन क्वेश्चन पहला बताता है क्वेश्चन, जिस प्रकार घड़ी का संबंध है समय से, उसी प्रकार तापमापी का संबंध हमें निकालना पड़ता है। मतलब पहले का जिस प्रकार दूसरे से संबंध होता है, उसी प्रकार तीसरे का चौथे से या चौथे का तीसरे से निकालना पड़ता है। तो गाइस देखिए, पहला है घड़ी का संबंध है समय से, मतलब जिस प्रकार जो घड़ी होती है वो क्या बताती है, समय बताती है। तो तापमापी क्या बताता है, ताप बताता है। तो option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, चींटी का संबंध है मक्खी से, मधुमक्खी का संबंध है हमस्टर से, और गिलहरी का संबंध किससे होगा ये हमें बताना है। देखिए गाइस, जिस प्रकार चींटी, मक्खी, चींटी और मक्खी एवं मधुमक्खी, ये तीन जो हैं ये एक ही वर्ग के अंतर्गत आते हैं। तो उसी प्रकार हमस्टर, गिलहरी और ऑप्शन में क्या है सी, चूहा। आंसर क्या हो जाएगा, चूहा। तो तीनों क्या हैं, एक ही वर्ग के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गाइस देखिए पहला अगला क्वेश्चन जो हमारा बनता है, सी ई जी आई का संबंध है डी एच एल पी, उसी प्रकार हमें इसका संबंध निकालना है ऑप्शन के माध्यम से। तो देखिए पहले हमें निकालना पड़ेगा सी ई जी आई से हमें डी एच एल पी बनाना है, कैसे बना। तो पहले पहले अल्फ़ाबेट उठाएंगे हम लोग, तो सी से हम लोग अगर डी बनाएंगे, देखिए सी का अल्फ़ाबेट कोड होता है तीन और डी का होता है चार, कितना ऐड हुआ एक। अब हमें ई से बनाना है एच, ई का कितना होता है फाइव, एच का होता है एट। तो पहले देखिए एक ऐड हुआ, उसके बाद कितना ऐड हुआ प्लस का तीन, क्योंकि पाँच से आठ बनने में कितना ऐड हुआ प्लस का तीन। अब देखिए जी से हमें क्या बनाना है एल, जी का होता है सेवन, एल का होता है ट्वेल्व, तो अब कितना ऐड हुआ सात से हमें बारह बनाना, कितना ऐड हुआ प्लस का पाँच। अब हमें आई से पी बनाना है, आई का होता है नौ, पी का होता है सोलह, नौ से सोलह अगर बनाते हैं तो कितना ऐड हुआ प्लस का सात। तो गाइस देखिए पहले एक ऐड हुआ, फिर तीन ऐड हुआ, फिर पाँच ऐड हुआ, फिर सात ऐड हुआ। तो यही क्रम हम लोग के S E E E sorry K S E A में करेंगे। देखिए एक से तीन के बीच कितने का अंतर है, दो का अंतर है। तीन से पाँच के बीच कितने का अंतर है, दो का अंतर है। पाँच से सात के बीच कितने का अंतर है, दो का। तो यही अंतर बरकरार रखेंगे और आगे बनाएंगे। देखिए के का अल्फ़ाबेट कोड क्या होता है इलेवन, इलेवन में एक ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा बारह, बारह किसका होता है एल का।
अब है हमारा एस, नेक्स्ट अल्फ़ाबेट। एस का कितना होता है? उन्नीस। उन्नीस में कितना ऐड करें? तीन, तो कितना होगा? बाईस। बाईस किसका होता है? वी का। तो एल बी देखिए किसमें किसमें है, डी में नहीं है, सी में नहीं है, ना ही बी में है, लेकिन ए में आपका एल बी मिल गया। अब आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि एक ऑप्शन बचा, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन बनता है आठ से हमें दो सौ छप्पन बनाना है कि कैसे बना, उसके बाद हमें यहाँ क्वेश्चन मार्क है तो कैसे करेंगे। देखिए आठ से अगर दो सौ छप्पन बनाना है तो क्या करेंगे, सबसे पहले आठ का स्क्वायर कर देंगे। तो आठ का स्क्वायर किया हमें मिला चौंसठ। अब मल्टीप्लाई इस आठ को हम लोग आठ में अगर दो का डिवाइड कर दें तो हमें कितना मिलेगा? चार। तो चौंसठ इंटू चार कितना होता है? दो सौ छप्पन। यही पैटर्न हम लोग ऑप्शन के हिसाब से लगाएंगे तो इसमें जो ऑप्शन इस पैटर्न को फॉलो करेगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन सी आपका फॉलो करता है। देखिए करते हैं, पहले तो दस का स्क्वायर करेंगे तो हमें मिलेगा हंड्रेड। अब इसी दस में दो का डिवाइड कर देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे सौ में, तो ये जो हो जाएगा हंड्रेड इंटू फाइव मतलब पाँच सौ। देखिए पाँच सौ मिल गया। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन बनता है नौ का संबंध है पचास से, तो दो हमें निकालने हैं ऑप्शन के हिसाब से कि अगला संबंध वैसे कैसे होगा। देखिए नौ से पचास बनाना है तो सबसे पहले नौ पना पैंतालीस मतलब पाँच का मल्टीप्लाई पैंतालीस हो गया। अब इसी पाँच को पैंतालीस में ऐड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा पचास। यही पैटर्न अगर यही पैटर्न हमें ऐसा निकालना है कि ऑप्शन के हिसाब से कि वो फॉलो कर जाए, तो उसके हिसाब से आपका होगा ऑप्शन डी। कैसे, बीस और एक सौ पाँच है तो बीस से एक सौ पाँच बनाना है तो क्या करेंगे, बीस का पाँच में मल्टीप्लाई तो बीस पंजे सौ और इसी पाँच को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ पाँच। तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए निर्देश है प्रश्न संख्या छप्पन से उनसठ के लिए निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द संख्या अक्षर को चुनना है। तो देखिए छप्पन क्या है, इसमें से आपको विषम बताना है। देखिए छप्पन का आंसर हो जाएगा नवंबर को छोड़कर अन्य सभी जो महीने होते हैं वो इकतीस दिन के होते हैं, जैसे कि जुलाई ये आपका इकतीस होता है, दिसंबर भी, अक्टूबर भी इकतीस का होता है, लेकिन नवंबर जो होता है वो इकतीस का नहीं होता है। अगला सत्तावन, इसमें देखिए गुगली, गुगली आपका आंसर हो जाएगा विषम हो जाएगा, क्योंकि गुगली को छोड़कर अन्य सभी शब्द जो हैं वो तेज गेंदबाजी से संबंधित हैं, मतलब तेज गेंदबाज स्विंग करता है गेंद, यॉर्कर डालता है और बाउंसर मारता है। अगला देख लेते हैं अट्ठावन, तो कैसे करेंगे देख लेते हैं। देखिए गाइस अट्ठावन है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये आपका विषम हो जाएगा और बाकी के जो तीन हैं वो आपके समान हो जाएंगे। कैसे, पहले ऑप्शन को चेक करते हैं। पहला ऑप्शन है पचास और इकसठ, मतलब पचास इकसठ है, पाँच हज़ार इकसठ, तो इनके सारे डिजिट को ऐड कर देंगे, मतलब जोड़ देंगे। तो पाँच और छः कितना होता है इलेवन, और एक कितना होगा बारह, तो इनका योग करने पर आपका कितना मिला बारह। लेकिन चालीस और पच्चीस का सारे डिजिट को ऐड करने पर कितना योग मिलेगा आपको देख लेते हैं। ठीक है, चार दो सात, सात पाँच बारह, सॉरी सात सात पाँच कितना हो जाएगा आपका, चार दो छः होता है और छः में पाँच ऐड करेंगे तो इलेवन, इसमें देखिए इलेवन मिला। आप बहत्तर जीरो दो में करेंगे, सभी को ऐड कर देंगे तो कितना मिला इलेवन। अब देखिए साठ और तेईस को ऐड करते हैं, साठ प्लस जीरो प्लस दो प्लस तीन, तो भी हमें इलेवन मिलता है, लेकिन इसमें पहले वाले में बारह मिलता है, तो ऑप्शन है इज़ राइट आंसर. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन आपका बनता है उनसठ, इसमें से आपको एक बताना है कि कौन सा आपका विषम है। तीन तो समान होंगे लेकिन एक जो होगा अन्य तीनों से भिन्न होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। क्यों? देखिए यू है और स्मॉल ई है, यू और ई क्या होते हैं, ये अब वॉवेल्स होते हैं, इसमें वॉवेल्स कितने हैं दो। अब ऑप्शन बी चेक करते हैं तो इसमें केवल यू है, तो इसमें वॉवेल्स की संख्या कितनी है एक। अब सी को चेक करते हैं, इसमें भी यू है, इसमें भी वॉवेल्स कितने हैं एक। और इसको चेक करते हैं डी वाले को, इसमें भी ओ है, तो इसमें वॉवेल्स कितने हैं एक। अन्य तीनों में वॉवेल्स की संख्या एक एक एक, लेकिन ए में आपके दो हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन ए विषम हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, निर्देश पढ़ लेते हैं। प्रश्न संख्या साठ से इकसठ के लिए निम्नलिखित प्रश्नों में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। तो साठवां क्वेश्चन से कैसे करेंगे देख लेते हैं। देखिए गाइस साठवां है आपका, हमें पहले माइनस एक से जीरो बनाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस एक में एक अगर ऐड कर दें तो हमें मिल जाता है जीरो। अब एक से जीरो से तीन बनाना है तो कितना ऐड किया, प्लस का तीन। पहले प्लस एक ऐड किया था, फिर प्लस तीन ऐड किया। तीन से आठ बनाना है, कितना ऐड किया, प्लस का पाँच। अब आठ से पंद्रह बनाना है, कितना ऐड किया, प्लस का सात। देखिए एक से तीन के बीच अंतर कितने का है, दो का। तीन से पाँच के बीच कितने का अंतर है, दो का। और पाँच से सात के बीच अंतर कितने का है, दो का। तो आगे भी दो का अंतर होगा, तो दो अगर ऐड कर देंगे साथ में तो आपका आ जाएगा नौ, और इस नौ को हम लोग पंद्रह में ऐड कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो पंद्रह में अगर नौ ऐड करते हैं तो नौ पाँच चौदह के चार से लगा एक दो, मतलब चौबीस। तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। इस एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, यहाँ पर बताना है कि कौन सा नंबर आएगा। ये क्वेश्चन आप कमेंट करके बताइए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उसके बाद आप सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अब हम लोग करेंगे सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस। तो गाइस सामान्य ज्ञान में पहला क्वेश्चन बनता है, निम्नलिखित में से कौन सा राजपूत शासक संगीत पर एक पुस्तक के लेखक के रूप में जाना जाता है? इसका हो जाएगा ऑप्शन सी राणा कुंभा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन रूहेला सरदार अहमद शाह अब्दाली का विश्वास पात्र था? तो ऑप्शन बी नजीब खान।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? तो ऑप्शन सी वारेन हेस्टिंग्स। अगला है, भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था। Option A Hindu sorry Hindu Patriot. अगला है, निम्नलिखित में से किसे ऋग्वेद में युद्ध देवता माना गया है? तो ऑप्शन बी इंद्र को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने सर्वप्रथम सिक्के जारी किए? तो ऑप्शन ए चंद्रगुप्त प्रथम। अबुल फजल के हत्यारे को पुरस्कृत किया था तो ऑप्शन बी जहांगीर ने। हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? तो ऑप्शन बी दारा शिकोह। इंडोनेशिया की राजधानी है तो इंडोनेशिया की राजधानी है ऑप्शन बी जकार्ता। पीर पंजाल श्रेणी है तो ऑप्शन बी जम्मू एवं कश्मीर में। क्वेश्चन बनता है, जेली बनाने हेतु निम्नलिखित में से कौन सा फल सर्वाधिक उपयुक्त है? तो ऑप्शन सी अमरूद। निम्नलिखित पर्वतों में से कौन सा जर्मनी में अवस्थित है? तो ऑप्शन ए ब्लैक फॉरेस्ट। स्वचालित वाहन निर्वातक का सबसे अधिक विषाक्त धातु प्रदूषक है तो ऑप्शन बी सीसा। हिलेरी क्लिंटन किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो राजनीति, पॉलिटिक्स। वाहनों में पीछे के दृश्य को देखने के लिए कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो ऑप्शन बी उत्तल दर्पण। सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए कोड के माध्यम से, तो इसका होगा ऑप्शन बी। पहला देखिए क्या है गाइस, प्रथम पंचवर्षीय योजना का हो जाएगा दूसरे से उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन। फिर तृतीय पंचवर्षीय योजना, इसका हो जाएगा तीसरे से उन्नीस सौ इकसठ से छाछठ। फिर है चतुर्थ पंचवर्षीय योजना, इसका हो जाएगा पहले से उन्नीस सौ अस्सी से पचासी। फिर है छठी पंचवर्षीय योजना, इसका हो जाएगा चौथे से उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच। प्रवासी पक्षी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ऑप्शन सी दस मई। और दलाल स्ट्रीट स्थित है ऑप्शन सी मुंबई में। भारत में सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक है तो ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान स्थित है तो ऑप्शन ए लखनऊ में। अगला है, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें 2011 की जनगणना के अनुसार नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो ऑप्शन सी पंजाब। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है तो ऑप्शन डी सरचिप मिजोरम।
निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय राजतंत्र की नहीं है? तो दोहरी नागरिकता। नागरहोल बाघ अभयारण्य किस राज्य में है? तो ऑप्शन ए कर्नाटक। अध्यक्षतात्मक शासन प्रणाली की विशेषता है। तो ऑप्शन डी ऊपर वर्णित सभी तथ्य सही है, मतलब पहला है कार्यकारिणी का प्रमुख राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति अपनी मंत्रिपरिषद का चयन स्वयं करता है। राष्ट्रपति व्यवस्थापिका को भंग नहीं कर सकता। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष। अनुच्छेद तीन सौ बावन संबंधित है। तो ऑप्शन सी आपातकाल से। इंटरनेशनल पुलिस इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? तो ऑप्शन सी लायोन फ्रांस। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो गलत वाला बताना है। ऑप्शन सी बाकी के तीन सही हैं, जैसे कि विद्युत आवेश का मात्रक होता है कूलाम, विद्युत विभव का होता है वोल्ट और विद्युत धारिता का फैराड। नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो ग्रेफाइट को। क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी है? तो ऑप्शन बी तीन। बायोडीजल पौधा कहलाता है तो जेट्रोफा। पॉलीथीन की थैलियों को नष्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि वे बनी होती हैं। ऑप्शन ए पॉलीमार से। पानी में नमक मिलाने पर पानी के क्वथनांक और हिमांक। ऑप्शन सी क्रमशः बढ़ और घट जाएंगे। जल की स्थायी कठोरता का कारण है कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड तथा सल्फेट। वनस्पति शास्त्र का जनक कौन था? तो ऑप्शन ए थियोफ्रेस्टस। कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है तो लाइसोसोम। खसरा इसके संक्रमण के कारण होता है तो ऑप्शन ए वायरस विषाणु। तितलियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो नियंटोलॉजी। पित्त का प्रमुख कार्य है तो ऑप्शन बी वसा का एंजाइम द्वारा पाचन करना। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।